नमस्ते, आज के चमतकार से पहले आईए श्रीपरम जोती कलकी के प्रकटित बोद को देखते हैं स्वय को केवल चिंतित होने से बदल कर सम्मंदित होने में रुपांतरित करें और अब आज का चमतकार मैं मुंबई से उदे कनन हूँ मेरा भाई चेनई में है 2018 से वे अवसाद और स्वार्थ सम्मंदि समस्यों से पीड़ित था 2019 में उसकी पत्रिक शान्ती को कैंसर होने का पता चला उसका उपरेशन हुआ और उसका इलाज चल रहा था उनकी आर्थिक स्थिती नाजुग थी उसने अपने ससुर को खो दिया था जिने गिरने के बाद गंबीर चोट लग गई थी और उन्हें महिनों बिस्तर पर रहना पड़ा था 2018 से मेरे भाई को उसकी पेंशन नहीं मिली थी क्योंकि वह अपना जीवन प्रमानपत्र जमा नहीं करा पाया था वह विभिन समस्याओं का सामना कर रहा था उसमें सबसे बड़ी बात उसके आत्म विश्वास को खोने की थी कई बार हमने उन्हें मोटिवेट करने की कोशिश की लेकिन हर बार कोशिश बेकार रही 30 नुवेंबर 2020 को सुभे कॉन्फरेंस के दौरान मैंने अपने भाई की और से प्रार्थना की शान को जब प्रक्रिया शुरू हने वाली थी हमें अचानक उसकी पतनी का फोन आया जिसमें उसने बताया कि उसकी पेंशन समंदी समस्चा का चमतकारिक ढंग से समाधान हो गया है और जल्द ही बकाया राशी मिल जाएगी यह बहुत ही अविश्वशनी हैं खबर थी हम श्रीपरमजूती कलकी के आशिरवात की बोचार से आनन्दिध हो गए हम सबकी और से क्तिक्यता अर्पित है